Hello guys and welcome back again. और आप सभी जानते हैं कि अप्रैल 2021 के अंतर्राष्ट्रीय क्रोनोलॉजी चल रही है, उसमें दो वीडियोस मैंने आज ही अपलोड कर दिए हैं, उनको ज़रूर से देख लीजिएगा। पुरस्कार, सम्मान, खेल और जितने भी जो है नियुक्तियाँ हुई है वो सब हमने उसके अंदर पढ़ ली हैं। आज हम जो है इसका लास्ट जो टॉपिक बचा है, जो कि मिसलिनियस टॉपिक में जिसको कहते हैं विविध टॉपिक जो है उसको हमको पढ़ लेना है, जिसमें जो शॉर्ट न्यूज़ हैं लेकिन काफ़ी काम की न्यूज़ हैं, ठीक है। लास्ट में जो न्यूज़ देता है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ होती है, तो उसको हम पढ़ लेंगे। और आज इस मैगज़ीन को जो है लगभग समाप्त कर देंगे। और एक हमारा जो एक पेपर है, ये पेपर है देखिए प्रवक्ता तकनीकी शिक्षा विभाग, ठीक है, आरपीएससी के द्वारा इस पेपर को जो है इसका जो मॉडल पेपर है, ठीक है, मॉडल हल प्रश्न पत्र जो है इसको दिया गया है। ये पेपर 12 मार्च को आयोजित हुआ था, तो इसको हम जो है पढ़ेंगे, क्योंकि जो स्टैटिक पोर्शन है उसको नहीं पढ़ेंगे, जो करंट अफेयर से रिलेटेड जो चीज़ें हैं इसके अंदर पूछी गई हैं उनको हम देखेंगे, ताकि हमें पता चले कि हम जो चीज़ें पढ़ रहे हैं उससे कोई सवाल भी निकल करके आता है कि बस हम यूँ ही रटते जा रहे हैं, पढ़ते जा रहे हैं। हालांकि ऐसा नहीं होगा, देखिएगा आपको कई सारे क्वेश्चंस जो है इसके अंदर से देखने को मिलेंगे। तो चलिए हम पहले जो है विविध वाला जो हमारा परिदृश्य है उसको कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखिए भारत का सबसे बड़ा फ्लोटिंग जो फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट है उसका उसकी जो है स्थापना कहाँ पर की गई है। तो अब देखिए ये जो पावर प्लांट है ये एनटीपीसी यानी national thermal power corporation limited, इसने जो है इसको बनाया है और ये देश का सबसे बड़ा उत्पादन क्षमता के मामले में फ्लोटिंग, फ्लोटिंग का मतलब होता है तैरने वाला, ठीक है, सोलर पावर प्लांट होगा, ठीक है। कहाँ पर है? तेलंगाना के पेदमपल्ली जिले के अंदर रामागुंडम के अंदर जो है इसको बनाया गया है, ठीक है। तो अब नाम तो थोड़े अजीब से ही हैं, लेकिन तेलंगाना तो चलो ध्यान में रहेगा ही हमारे। फिर नेक्स्ट है विश्व का सबसे ऊंचा रेलवे पुल। एक तो हमने राजस्थान का जब प्रादेशिक परिदृश्य पढ़ा था तो हमने पढ़ा था चंबल नदी के ऊपर सबसे बड़ा पुल, ऊंचा पुल जो है वो कहाँ बना है, ठीक है। और दूसरा यहाँ पर है विश्व का सबसे ऊंचा रेलवे पुल। तो देखिए जम्मू कश्मीर के रियासी जिले में बनाया जा रहा है दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे पुल, जो बनकर के तैयार भी है। 359 मीटर ये ऊंचा है और चिनाब नदी के ऊपर है, ठीक है, चिनाब नदी के ऊपर ये बनाया जा रहा है। और इसके बनने के बाद में ये रेलवे पुल जो है चीन की बीपन नदी पर जो शिवाई बाई पुल जो है उसका रिकॉर्ड भी जो है ये तोड़ देगा, यानी कि उससे भी ऊंचा है, यानी कि 359 लगभग जो है आपका 360 मीटर ऊंचा ये पुल है, ठीक है। तो थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, ऐसे पूछ लेते हैं सबसे लंबी सुरंग कौन सी है, रेलवे पुल कौन सा है, नदी कौन सी है, तो ऐसे चीज़ें पूछ लेते हैं। फिर है रूस के वैज्ञानिकों ने पहली बार पानी के अंदर तैनात किया है टेलीस्कोप, ठीक है, पानी के अंदर उन्होंने जो है टेलीस्कोप को तैनात किया है। और जो इनर स्पेस यानी धरती के अंदर और आउटर स्पेस यानी अंतरिक्ष दोनों पर जो है नज़र रखेगा। यह टेलीस्कोप बैकाल झील के अंदर जो है वो लगाया गया है। कौन सी झील के अंदर लगाया गया है? बैकाल झील के अंदर इसको लगाया गया है, लगाया गया है। और इस टेलीस्कोप का नाम है बैकाल जीवीडी, ठीक है। तो ये नाम याद रहेगा। क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि बैकाल जीवीडी क्या है, तो आप बता सकते हैं रूस के द्वारा बनाया गया टेलीस्कोप है। फिर यहाँ पर देखिए विश्व का सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर है फुगाकू। जापान के वैज्ञानिक वैज्ञानिकों ने जो है इस कंप्यूटर का निर्माण किया है। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि फुगाकू क्या है तो आप बता सकते हैं कि ये जो है सुपर कंप्यूटर है और माउंट फूजी जो है इसके नाम पर इसका नाम दिया गया है, ठीक है।
फिर जो है नेक्स्ट है हमारे पास, तो अब देखिए कि स्पेस हरिकन जो है नेक्स्ट इसके अंदर न्यूज़ है। तो जो शोधकर्ता है यानी साइंटिस्ट है, उन्होंने स्पेस हरिकन नाम का जो एक साइक्लोन आया है, इसको साइक्लोन का ही दूसरा नाम हरिकेन होता है, टाइफून, साइक्लोन, हरिकेन, ये अलग अलग नाम है, तो उसकी खोज की है। तो देखिए ये जो है अंतरिक्ष के अंदर आया था और इसका मतलब होता है इलेक्ट्रॉन की बारिश, ठीक है। ये इलेक्ट्रॉन स्पेस के अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उसकी जो बारिश होती है उसको ये स्पेस हरिकन का नाम दिया जाता है। उसके अलावा जो न्यूज़ है वो किसी इतने इंपॉर्टेंट है नहीं। भारत और उज़्बेकिस्तान के बीच एक सैन्य प्रशिक्षण हुआ है, यानी कि मिलिट्री एक्सरसाइज हुए हैं, उसका नाम है दुस्तालिक टू। तो ये नाम याद रखिएगा क्योंकि ऐसे क्वेश्चन हमेशा पूछ लिए जाते हैं। दुस्तालिक टू के लिए पूछ लिया जाएगा भारत और किस देश के साथ में ये जो है इसको अंजाम दिया गया है। तो ताशकंद उज़्बेकिस्तान में किया गया था। ताशकंद में जो है पाकिस्तान वॉर के बाद में समझौता भी किया था ताशकंद में लाल बहादुर शास्त्री जी ने, ये भी हमें पता होना चाहिए। फिर देखते हैं नेक्स्ट। अब देखिए नेक्स्ट न्यूज़ भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अंतरिक्ष में फ्रांस का पहला सैन्य अभ्यास जिसका नाम है एस्टर एक्स, ठीक है, 2021, ये इसने संपन्न किया है। ये एस्टर एक्स जो है आ, फ्रांस के फ्रांस के द्वारा स्पेस के अंदर जो है सैन्य अभ्यास किया गया है, यानी कि खुद के जो सैटेलाइट्स हैं यानी उपग्रह है उनको बचाने के लिए जो है स्पेस आर्मी ये भी अपनी बनाएगा और उसी के परिप्रेक्ष्य में इसने जो है एस्टर एक्स नाम का जो है ये अभ्यास किया है। तो देखिए ये जो है आ, ये ऐसा अभ्यास जो है अमेरिका कर चुका है, चाइना कर चुका है और उसके बाद तीसरा देश बना है फ्रांस ये अभ्यास करने वाला, ठीक है। और यहाँ देखिए फ्रांसीसी अंतरिक्ष बल के बारे में कुछ पता हमें होना चाहिए। तो देखिए फ्रांस की स्पेस जो फोर्सेस बनेगी उसका नाम रखा है इन्होंने कमांडेंट डी एल स्पेस, ठीक है। इसका गठन 2019 में किया गया है और 2025 तक इसमें 500 जो क्रमिक हैं उनको जो है तैनात किया जाएगा। और यह निवेश चीन या संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा खर्च की गई राशि का ही जो है एक अंश है। 2025 तक इस कार्यक्रम में इतने यूरो, ये तो खैर छोड़ दीजिए, लेकिन ये हमको पता होना चाहिए कि अमेरिका और चीन के बाद में ये अभ्यास करने वाला तीसरा जो है वो जो है ये क्या कहते हैं, ये फ्रांस बन गया है। इस सैन्य अभ्यास का हिस्सा जो है फ्रांस भी बन गया है, ठीक है। तो यहाँ थोड़ा सा एक चीज़ करेक्ट कर लीजिएगा कि अमेरिका और फ्रांस, सॉरी अमेरिका और चाइना जो है उसके बाद में तीसरी जो सैन्य शक्ति के रूप में जो तीसरा देश माना जाता है फ्रांस, ये उसका अभ्यास है, ठीक है। तो तीसरा नहीं कह सकते हैं क्योंकि ऐसा तो भारत ने भी ऑपरेशन शक्ति, सॉरी मिशन शक्ति जो है वो चलाया था, तो उसके तहत भी उसने भी जो सैटेलाइट डिस्ट्रॉय किया था, तो फ्रांस को अपन तीसरा देश नहीं कह सकते हैं यहाँ पर, तो ये थोड़ा सा हमको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ पर हम चलते हैं, सही दिशा अभियान। तो इससे पहले हम यहाँ ऑपरेशन और अभियान ही देख सक देख लेते हैं। जल शक्ति अभियान कैच द रेन. तो देखिए प्रधानमंत्री मोदी ने विश्व जल दिवस जो कि 22 मार्च को आता है उसमें कैच द रेन का जो है शुभारंभ किया है। यह अभियान देश भर के ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में एक साथ कैच द रेन, जहां भी जब भी संभव हो वर्षा का जल संग्रह करे की थीम के साथ में जो है शुरू किया गया है। तो ये याद रखिएगा कि 22 मार्च को इसको शुरू किया गया है, ठीक है। इससे होगा क्या कि देश में मानसून और पूर्व मानसून अवधि के दौरान यानी 22 मार्च से 30 नवंबर 2021 की अवधि में क्रियान्वित इसको किया जाएगा। जमीनी स्तर पर लोगों की सहभागिता से देश में जल संरक्षण को बढ़ावा देने के लिए एक जन आंदोलन के रूप में इसको शुरू किया गया है। इस अभियान का उद्देश्य राज्य और सभी हितधारकों को वर्षा के जल का संग्रहण सुनिश्चित करने के लिए जलवायु परिस्थितियों के अनुकूल रेन वाटर हार्वेस्टिंग, ठीक है, इस तरीके के जो कार्यक्रम है इनका निर्माण करने के लिए जो है प्रेरित करना है, क्योंकि मानसून के चार पाँच माह की अवधि में होने वाली वर्षा देश के अधिकांश हिस्सों में पानी का मुख्य स्रोत होती है। ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बात थी कैच द रेन प्रोजेक्ट के बारे में। इस तरीके के जब कोई सेंटर की तरफ तरफ से कोई प्रोग्राम या मिशन चलता है तो उसको ढंग से जो एक बार पढ़ लेना चाहिए, हो सकता है कि उसमें से कोई ऐसा फैक्ट निकल करके आ जाए जो हमको ना पता हो। फिर हम देखते हैं एक्सरसाइज डेजर्ट फ्लैग फोर, ये जो है यूएई यानी संयुक्त अरब अमीरात के अल दफरा एयरबेस में अल दफरा एयरबेस में तीन से सत्ताईस मार्च के मध्य एक्सरसाइज जो है ये संपन्न हुई है, जिसका नाम है एक्सरसाइज डेजर्ट फ्लैग। ठीक है, तो ये जो है यूएई वायुसेना द्वारा आयोजित एक वार्षिक बहुराष्ट्रीय रोजगार युद्धाभ्यास है। इस युद्धाभ्यास में पहली बार जो है भारतीय वायुसेना ने भी जो है भाग लिया है। उसके अलावा और भी देश है, लेकिन भारत ने पहली बार भाग लिया है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। फिर देखते हैं सही दिशा अभियान, तो ये क्या है? तो देखिए यूएनडीपी यानी संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम ने भारत के ग्रामीण क्षेत्रों में महिलाओं की आजीविका और उद्यमशीलता की सराहना करने के लिए सही दिशा नाम से एक अभियान की शुरुआत की है। इस अभियान के तहत भारत के ग्रामीण क्षेत्रों में महिलाओं को नौकरियाँ मिलने, आजीविका के साधनों तथा स्वयं का उद्यम शुरू करने में होने वाली समस्याओं को रेखांकित किया जाएगा, क्योंकि इनके चलते ही उनके आत्मनिर्भर बनने में जो है मुश्किलें आती हैं। सही दिशा अभियान संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी यूएनडीपी और आई की ई ए फाउंडेशन के मध्य पाँच वर्ष का जो है सहयोग है। और इस पहल में देश के पाँच राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों जैसे कि दिल्ली, हरियाणा, कर्नाटक, महाराष्ट्र, तेलंगाना में कौशल एवं परामर्श सेवाओं के माध्यम से तकरीबन दस लाख महिलाओं को रोजगार और आजीविका के अवसर तक पहुँच पहुँच जो है वो सक्षम बनाने में पहुँच प्राप्त करने में उनको सक्षम बनाया जाएगा। ठीक है, यूएनडीपी के बारे में कुछ चीज़ें इन्होंने दे रखी है। देखिए यूएनडीपी जो है उसका मुख्यालय न्यूयॉर्क के अंदर है और यह गरीबी कम करने, आधारभूत ढांचे के विकास करने, प्रजातांत्रिक प्रशासन को प्रोत्साहित देने का कार्य करता है। ये संयुक्त राष्ट्र का एक विकास कार्यक्रम है। तो ये थोड़ा यूएनडीपी के बारे में आप ध्यान रखेंगे। और हमारे यहाँ पर सही दिशा अभियान जो है इसका क्या आ, क्यों चलाया गया है, तो ग्रामीण महिलाओं को आजीविका के साधन उपलब्ध कराने के लिए ये प्रोग्राम जो है यूएनडीपी के द्वारा चलाया गया है। बस ये चीज़ ध्यान में रखनी है। ठीक है, तो यहाँ कुछ खास इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी। फ्रांस के लिए एस्टरेक्स अभियान याद रखना है, जल शक्ति अभियान तो अच्छे से याद रखना ही है, और उसके बाद में सही दिशा अभियान को पता होना चाहिए, और एक्सरसाइज डेजर्ट फ्लैग ये नहीं याद हो तो भी चल जो है काम चल जाएगा। फिर है अब देखिए नेक्स्ट है परियोजनाएँ। तो परियोजनाएँ दोनों इंपॉर्टेंट परियोजनाएँ, नाग नदी के ऊपर जो ये परियोजनाएँ हैं तो ये हम पढ़ चुके हैं। नाग नदी में जो प्रदूषण है, जिस नाग नदी जो है नागपुर की नदी है, नागपुर शहर का नाम जो है नाग नदी के ऊपर ही पड़ा है, तो ये काफ़ी प्रदूषित नदी है। तो इसको जो है राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना के तहत जो है इसके ऊपर एक प्लान लाया गया ताकि इसको जो है सफाई इसकी जो है वो की जा सके। इसके ज़्यादा आप उसमें मत पढ़िए कि क्या क्या उसमें किया जाएगा, वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ये पता होना चाहिए नाग नदी कहाँ पर है। फिर देखिए प्रोजेक्ट रीटैब रीहैब सॉरी, तो प्रोजेक्ट रीहैब क्या है? तो देखिए रीहैब प्रोजेक्ट जो है ये हाथियों से जो मानव बस्तियाँ हैं उसको बचाने के लिए ये लोग क्या करेंगे कि उसके चारों तरफ जो मधुमक्खी के जो छत्ते होते हैं, ठीक है, बॉक्सेस होते हैं, उनको बाड़ की तरह उपयोग में लाया जाएगा, ठीक है। मधुमक्खियों से जो है हाथी दूर भागते हैं, इसीलिए जो है वो मानव बस्तियों पर हमले ना कर पाएँ, इसलिए जो है मधुमक्खियों की बाड़ लगा करके जो है इस प्रोजेक्ट को शुरू किया जा रहा है और कर्नाटका के अंदर जो है ये पायलट प्रोजेक्ट के रूप में शुरू किया जाएगा। तो देखिए इसको जो है देखिए यहाँ ध्यान से देखिएगा, रीहैब परियोजना की कुल लागत जो है ये तो छोड़िए, प्रोजेक्ट रीहैब के वी आई सी यानी कि खादी ग्राम उद्योग बोर्ड जो है उसके अंतर्गत राष्ट्रीय शहद मिशन के तहत एक उप मिशन है। चूंकि शहद मिशन मधुवाटिका स्थापित करके मधुमक्खियों की संख्या बढ़ाने, शहद उत्पादन और मधुमक्खी पालकों की आय बढ़ाने का एक कार्यक्रम है, तो प्रोजेक्ट रीहैब हाथियों के हमले को रोकने के लिए मधुमक्खी के बक्से को बाड़ के रूप में उपयोग करता है। तो ये हमको याद में रखना है कि ये क्या चीज़ है। रीहैब का फुल फॉर्म है reducing elephant human attacks using bees, ठीक है। और इसमें क्या यूज़ करेंगे ये बी फेंसेस, किसके द्वारा है? खादी और ग्राम उद्योग आयोग के द्वारा, ठीक है। फिर हम चलते हैं नेक्स्ट, अब हम आ जाते हैं पोर्टल और ऐप पर। तो देखिए पहला है आत्मनिर्भर निवेशक मित्र पोर्टल। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि देखिए पहले नाम से सीधा निवेशक पोर्टल, तो घरेलू जो निवेशक होते हैं उनके लिए जो है एक ही तरीके का पोर्टल बना दिया जाएगा। ये जो है D P I I T के द्वारा जो है बनाया गया है, तो इससे जो है उनको कार्य करने में सुविधा होगी। तो ये इतना जो, जो नाम से सिद्ध होते हैं वो वैसे भी नहीं पूछे जाते, जो अलग नाम के होते हैं उनसे जो है क्वेश्चन पूछा जाता है। अब देखिए नेक्स्ट वाला इंपॉर्टेंट है प्रिज्म पोर्टल। ये जो प्रिज्म पोर्टल है ये आपके विज्ञान और इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान, ठीक है, यानी कि साइंस इंजीनियरिंग रिसर्च बोर्ड, इसके द्वारा जो है project information system and management जो है या प्रिज्म नामक एक पोर्टल की जो है स्थापना इन्होंने की है। प्रिज्म का फुल फॉर्म इन्होंने दे रखा है project information system and management. इससे होगा क्या कि जितने भी शोधकर्ता होते हैं उनको जो है किसी भी परियोजना से संबंधित जो है रियल टाइम इन्फॉर्मेशन जो है इस पोर्टल पे मिल पाएगी। जैसे मैं किसी चीज़ पर शोध करूँ और मैं चाहती हूँ कि उसके ऊपर मुझे जो है कुछ इन्फॉर्मेशन पहले से पता हो कि भाई किस किसने इसके ऊपर क्या क्या जो है इन्फॉर्मेशन गैदर कर रखी है, तो वो मुझे इस पोर्टल पर अवेलेबल हो जाएगी। उसी को कहते हैं रियल टाइम इन्फॉर्मेशन, ठीक है। तो उसके लिए ये प्रिज्म पोर्टल है, तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे, यहाँ क्वेश्चन पूछा जा सकता है। फिर हम देखते हैं समझौता और सहयोग। नेक्स्ट आ जाइए योजनाएं, कार्यक्रम और पहल पे। तो ग्राम उजाला योजना ये किससे संबंधित है देखते हैं। हर घर में सस्ती ऊर्जा को प्रमोट करने के उद्देश्य से 19 मार्च 2021 को केंद्रीय ऊर्जा मंत्री राजकुमार सिंह ने जो है ग्रामीण क्षेत्रों में कम और अच्छी क्वालिटी के एलईडी बल्ब उपलब्ध कराने के लिए जो है ग्राम उजाला योजना जो है या प्रोग्राम जो है इसकी शुरुआत की है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। इसकी शुरुआत वर्चुअली रूप से जो है बिहार जिले से की गई, बिहार के, बिहार से की गई है। और जो है योजना के तहत सरकारी कंपनी एनर्जी एफिशिएंसी सर्विसेज की subsidiary unit conversion energy services limited जो है वो दस रुपये प्रति बल्ब की दर से जो है ग्रामीण परिवारों को एलईडी बल्ब जो है वो उपलब्ध करवाएगी, ठीक है। तो ये एलईडी बल्ब को प्रोत्साहन इसलिए दे रहे हैं ताकि जो है ऊर्जा की खपत जो है वो कम हो सके और जो है स्वच्छ ऊर्जा जो है वो लोगों तक पहुँच सके। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है ये न्यूज़। अब देखिए हम मेले, महोत्सव और प्रदर्शनी देख लेते हैं। ये हालांकि इम्पोर्टेंट इतना नहीं है क्योंकि ये जो चौथा आयुर्वेदिक, वैश्विक आयुर्वेदिक महोत्सव है, इसमें कुछ खास बातें तो कही नहीं गई है। कोविड में जो है आयुर्वेदिक दवाइयों को कैसे यूज़ करें, बस उसी के बारे में है। जीआई महोत्सव जो है वो भारत सरकार के सहयोग से जो है ये जो आपका ये है लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासनिक अकादमी मसूरी और संस्कृति मंत्रालय भारत सरकार के सहयोग से जो है इसको आयोजित किया गया है, ठीक है। तो इसमें क्या है, देखिए इसका उद्देश्य है अधिकारी प्रशिक्षुओं के बीच इन उत्पादों के प्रति जागरूकता को बढ़ावा देना और उनके बीच भारत के समृद्ध सांस्कृतिक विरासत के प्रति जागरूकता उत्पन्न करना, जिससे वे अपने क्षेत्र में जीआई उत्पादों के हितों की रक्षा करने वाली नीतियों का निर्माण कर सकें। जीआई उत्पाद कौन से होते हैं? देखिए जीआई का मतलब होता है ज्योग्राफिकल इंडिकेशन, जैसे कि अपने बीका बीकानेरी भुजिया, ठीक है। तो ये बीकानेरी भुजिया जो है आप वर्ल्ड में कहीं पर भी चली जाइए तो इसी नाम से और इसी क्षेत्र के नाम से ये प्रसिद्ध आपको मिलेगी। इसका अर्थ ये होता है कि किसी क्षेत्र की कोई विशेष चीज़ होती है, उसको कोई और जो है उसका गैर तरीके से जो है इलीगल तरीके से उसका लाभ ना उठा ले, इसलिए उसको विशिष्ट पहचान दी जाती है। जैसे कि कश्मीर के आप पश्मीना शॉल जो है वो आप कहीं पर भी चले जाइए तो पश्मीना शॉल से ही वो फेमस होते हैं, उसका कोई भी जो है दुरुपयोग ना कर पाए, इसलिए जो है उसको जीआई टैग दिया जाता है और ताकि जो है उस क्षेत्र का जो है उस क्षेत्र की जो चीज़ है उसका संवर्धन हो सके, प्रमोशन हो सके, इसलिए जीआई टैग जो है वो दिया जाता है। अब आपका काम यह है कि राजस्थान से कितनी चीज़ों को जीआई टैग दिया हुआ है उसकी लिस्ट जो है आज आप बनाएंगे और हो सके तो आप कमेंट सेक्शन में भी शेयर कीजिएगा ताकि आपकी नॉलेज जो है और लोगों तक भी पहुंच सके। फिर ये सरस आजीविका मेला, इसको काट दीजिए, किसी काम का नहीं है। ये देखते हैं काला नमक चावल महोत्सव। तो देखिए उत्तर प्रदेश सरकार ने झांसी में स्ट्रॉबेरी महोत्सव और लखनऊ में गुड़ महोत्सव की शानदार सफलता के बाद में जो है सिद्धार्थनगर जिले में काला नमक चावल महोत्सव जो है उसको आयोजित किया है। अब देखिए यह जो दिवसीय, यह जो है तीन दिवसीय चावल महोत्सव कार्यक्रम का आयोजन एक जनपद एक उत्पाद, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के तहत चयनित उत्पादों को आत्मनिर्भर भारत अभियान और लोकल फॉर वोकल के रूप में बाजार के रूप में बढ़ावा देने और ब्रांड बनाने के लिए किया गया है। अब देखिए ये मैंने क्यों पढ़ाया आपको, वोकल लोकल फॉर वोकल के ऊपर अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछता है तो आप बता सकते हैं कि उत्तर प्रदेश सरकार जो है इसके तहत कितने सारे कार्य कर रही हैं, हर डिस्ट्रिक्ट का जो इम्पोर्टेंट प्रोडक्ट है उसको वो प्रमोट कर रही है, ठीक है। तो इसी त, इसी परिप्रेक्ष्य में उन्होंने जो है जैसे कि देखिए गुड़ को प्रमोट किया है, स्ट्रॉबेरी को प्रमोट किया है, काला नमक जो है उसको प्रमोट किया है। तो देखिए काला नमक चावल जो है इस, अच्छा काला नमक चावल है ये इस क्षेत्र में उगाया जाता है और पूर्वी उत्तर प्रदेश के कुछ जिलों का वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट ये है। इस चावल को बुद्ध का महाप्रसाद कहा जाता है और मुख्य रूप से देवरिया, गोरखपुर और गोंडा, महाराजगंज, सिद्धार्थनगर, बलरामपुर, संत कबीर नगर एक्सेट्रा इस इलाके में जो है इसकी खेती की जाती है। तो इसलिए ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। जो इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है, हो सकता है वो पूछ ले कि लोकल फॉर वोकल से आप क्या समझते हैं, बताइए, इसको थोड़ा समझाइए क्या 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 कार्य इसके क्षेत्र में जो है किए गए हैं।
ठीक है। तो अब नेक्स्ट हम चलते हैं। अब देखिए इसमें जो है एक शब्द संक्षेप है जिसका नाम है C D R I, coalition for disaster resilient infrastructure. देखिए ये भारत के द्वारा बनाया गया है और इसमें जो है 27 सदस्यीय जो यूरोपीय संघ है यानी यूरोपियन यूनियन है, उसने जो है इसमें जो है ये भारत के साथ शामिल हुआ है। तो ये क्या है, तो देखिए आपदा प्रतिरोध के लिए जो है एक संरचना है, ठीक है, अवसंरचना यानी इंफ्रास्ट्रक्चर है, इसको भारत के द्वारा जो है वो बनाया गया है। 23 सितंबर 2019 को न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन शिखर सम्मेलन में इसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा जो है वो लॉन्च किया गया था। और ये एक अंतर्राष्ट्रीय मंच है जिसमें सार्वजनिक और निजी दोनों ही क्षेत्र के लोग जो हैं वो शामिल होंगे। इसका लक्ष्य सतत विकास और सतत विकास का समर्थन करना, जलवायु और आपदा जोखिमों के लिए नई एवं मौजूदा बुनियादी अवसंरचना प्रणाली के लचीलेपन को जो है वो बढ़ावा देना है। तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये यूएन कांग्रेस हुई है अपराध की रोकथाम और आपराधिक न्याय पर, तो ये इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको आप छोड़ सकते हैं, ये भी छोड़ सकते हैं। बस इसमें जो है देखिए यही इंपॉर्टेंट जो है न्यूज़ थी आज जो हमने पढ़ ली है इसके अंदर। अब जो है अब हम आ जाते हैं इस पेपर के ऊपर जो कि जो है 12 मार्च को ही हुआ है और इसका मॉडल हल प्रश्न पत्र इन्होंने दिया है। देखिए पहला सवाल क्या है, निम्न में से कौन सा वृक्ष राजस्थान का राज्य वृक्ष है। अब ये प्रश्न अपन नहीं करेंगे, ठीक है, इस प्र, इस प्रश्न को करने से क्या फ़ायदा है। ये प्रश्न जो है आपको लक्ष्य राजस्थान की किताब में बड़ी आसानी से मिल जाएंगे और आप सभी लोग इसका उत्तर जानते भी, खिचड़ी इसका उत्तर है। तो ये प्रश्न नहीं करेंगे हम, करंट अफेयर्स के जो है क्वेश्चंस को देखते हैं। तो देखिए यहाँ देखिए, जब आपने मार्च की क्रोनोलॉजी हमने पढ़ी थी तो हमने रामगंज मॉडल और भीलवाड़ा मॉडल दोनों को पढ़ा था। तो देखिए सन 2020 में भीलवाड़ा मॉडल किस प्रकार के नियंत्रण या प्रबंधन के लिए विख्यात हुआ, तो ये कोरोना नियंत्रण के लिए जो है इसको जो है ख्याति मिली थी। नेक्स्ट हम देखते हैं। अब देखिए यहाँ एक 27 नंबर का प्रश्न देखिए, ये क्योंकि आज ही मैंने आपको पढ़ाया है कि नए लोकायुक्त जो है लोहरा जी, उनको जो है बनाया गया है, जो राजस्थान के हाई कोर्ट के जो है न्यायाधीश रहे हैं। तो यहाँ देखिए इनके ऊपर एक क्वेश्चन है, लोकायुक्त में एक लोक सेवक के विरुद्ध कितने वर्ष पुराने मामलों की शिकायत जो है वो नहीं की जा सकती। तो इसका सही उत्तर है 5 वर्ष। 5 वर्ष से ज़्यादा पुराना अगर कोई होगा तो उसके बाद जो है उसकी शिकायत जो है आप दर्ज नहीं करा सकते। तो ये इंपॉर्टेंट सवाल हो जाता है। फिर देखिए करंट का क्वेश्चन है यहाँ पर, राजस्थान में जन सूचना पोर्टल के पहले चरण का उद्घाटन जो है वो कब किया गया है? तो इसका सही उत्तर है अगस्त 2019 के अंदर जो है इसका उद्घाटन किया गया था। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं, राजस्थान सरकार ने सरकारी नौकरी में खिलाड़ियों के लिए कितने प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान किया गया है? इसका आंसर आप देंगे कमेंट सेक्शन में, क्योंकि ये हम पढ़ चुके हैं। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं, क्योंकि वो तो देखिए बहुत इजी सा क्वेश्चन है। अब नेक्स्ट देखिए, हाल ही में राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड का नया अध्यक्ष जो है वो किन्हें नियुक्त किया गया है? अब ये दोबारा क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा क्योंकि नियुक्तियां जो है चेंज होती रहती हैं, लेकिन आपको पता चल गया कि इस प्रकार के प्रश्न भी पूछे जा रहे हैं। फिर देखिए राजस्थान संपर्क पोर्टल, ये तो हमने पढ़ा ही था, ये I think जो है हमने दिसंबर की क्रोनोलॉजी में कहीं पढ़ा था। तो देखिए ये जो संपर्क पोर्टल है ये शिकायत निवारण प्रणाली के रूप में जो है इसको यूज़ किया जाता है, ग्रीवांस रिड्रेसल, ठीक है।
फिर नेक्स्ट देखिए, राजस्थान में कृषि भूमि के स्वामित्व संबंधित जानकारी हेतु कौन सा ऐप विकसित किया गया है? तो इसमें जो उत्तर है इसका कौन सा था? धारा ऐप। ये भी हमने पढ़ा था, भूमि ऐप भी पढ़ा था, धरा ऐप भी पढ़ा था, ठीक है। फिर देखते हैं नेक्स्ट, राजस्थान में कोविड नाइन्टीन टीकाकरण अभियान कितनी तारीख को जो है वो शुरू हुआ है? देख लीजिए कितना रिसेंट क्वेश्चन पूछा है इन्होंने। फिर नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ देखते जाइए कि राजस्थान के किस विद्यार्थी को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार जो है वो दिया है, यानी कि बाल पुरस्कारों पे सवाल पूछे जा रहे हैं। फिर है राजस्थान के नए पुलिस महानिदेशक के रूप में किसको नियुक्त किया है? और क्वेश्चन है, नई दिल्ली में बहत्तरवें गणतंत्र दिवस में जो नेतृत्व करने वाली पहली महिला पायलट स्वाति राठौड़ राजस्थान के किस जिले की रहने वाली है? ये क्वेश्चन देखिए। फिर है, सभी सरकारी योजनाओं की जानकारी हेतु दिसंबर 2020 को किस पोर्टल की शुरुआत राजस्थान में की गई है? तो ये भी इंपॉर्टेंट सवाल हो जाता है करंट अफेयर्स से। अब यहाँ देखिए खिलाड़ियों के ऊपर सवाल, खिलाड़ी अरुणा शर्मा, भानुज डाबी, श्रीतिश श्रीवास्तव और ये माहिर मुलानी, इनका संबंध किससे है? तो देखिए ये जो खिलाड़ी है ये कराटे से संबंधित है। अब हो सकता है आपसे वो निशानेबाज वाले खिलाड़ी पूछ ले, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट है, राजस्थान के जिस स्थान पर सीताफल उत्कृष्टता केंद्र का लोकार्पण हुआ है वो कौन सा जिला है? तो ये सीताफल वाला I think जो है डूंगरपुर होना चाहिए। अब देखिए राजस्व दिवस कब आयोजित होता है ये भी पूछ लिया गया है। फिर है राजस्थान देश का पहला राज्य है जहां राजकीय विद्यालयों में नो बैग डे लागू किया गया है, ठीक है। बस्ते के बोझ के ऊपर जो है आ, कई सारे आर्टिकल्स भी आए थे, तो उस, उसी संबंधित ये क्वेश्चन जो है पूछा गया है। राजस्थान के राज्य खेल 2020 का आयोजन कहाँ हुआ है, ये क्वेश्चन पूछा है। पश्चिमी राजस्थान उद्योग हस्तशिल्प उत्सव का आयोजन कहाँ पर हुआ है। इंदिरा रसोई योजना के संदर्भ में जो है निम्न कथन जो है इनके बारे में बताइए। अब देखिए इस, इसको हम देख लेते हैं। इसका शुभारंभ 20 अगस्त 2020 को हुआ था। ये देखिए एकदम फैक्चुअल चीज़ है, आपको आती है तो आती है, नहीं आती है तो आप इसको छोड़ना ही पड़ेगा, कुछ नहीं कर पाएंगे। तो देखिए ये एकदम सही है। यह कोई भूखा ना सोए की संकल्पना पर आधारित है, ये भी सही है, ठीक है। तो दो दो जहाँ पर है वो तो देख लेते हैं हम, इसके सही है। अब दो सबके अंदर है तो इसका कुछ उपाय है नहीं। अब यह सभी ग्राम पंचायतों में संचालित हो रही है, तो ये सभी के अंदर तो नहीं हो रही है, और मात्र आठ रुपये में जो है इसमें वो भोजन उपलब्ध कराया जाएगा, ये इसमें जो है वो सही कथन है। तो इसका जो सही उत्तर है आपका वो हो जाता है, तो इसका सही उत्तर हो जाता है एक, दो और चार सही। अब देखिए राजस्थान जो है पर्यटन नीति वो कब लागू की गई, ये एकदम जो है आ, क्या कहते हैं करंट का क्वेश्चन है। फिर है नेक्स्ट जो है इसमें देखिए नेक्स्ट है मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना जो है उसको कब शुरू किया गया था। फिर है निम्न में से कौन सी योजना है जो महिला सशक्तिकरण से संबंधित है, ठीक है। फिर क्वेश्चन है इंदिरा रसोई योजना जो उसका शुभारंभ कहाँ कब जो है वो किया गया है। तो ये देखिए करंट अफेयर्स से संबंधित जो क्वेश्चंस है वो इसमें पूछे गए हैं जो हमको पढ़ लेने चाहिए। मतलब करंट अफेयर्स का दायरा हमारा कैसा होना चाहिए वो हमको इन पेपर्स के द्वारा जो है वो पता चलता है।
अब देखिए कुछ क्वेश्चन जो है, जो पीएसआई वाला एग्जाम है सब इंस्पेक्टर का लास्ट ईयर वाला, उससे भी देख लेते हैं हम। तो देखिए एक क्वेश्चन तो इसमें यह है कि जयपुर का परकोटा शहर अभी हाल ही में समाचारों में चर्चा में था, तो ये क्यों था? तो देखिए इसको विश्व धरोहर सूची के रूप में जो है स्थलों के रूप में नामांकित किया गया था, इसलिए चर्चा में था। प्रतीक हजेला कौन है? ठीक है, तो अब ये एकदम ही रिसेंट क्वेश्चन है, हालांकि ऐसा क्वेश्चन दोबारा नहीं आएगा, लेकिन आपने जो आज पर्सन इन न्यूज़ पढ़ा है उसमें से ऐसे सवाल जो हैं वो पूछे जा सकते हैं। तो ये कुछ क्वेश्चन हैं। अब हम थोड़ा राजस्थान में कौन कहाँ क्या है उसके बारे में भी देख लेते हैं। तो देखिए राजस्थान के राज्यपाल पता ही है कलराज मिश्र जी हैं। मुख्य न्यायाधीश कौन है, यानी कि हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश तो इंद्रजीत मोहंती जी हैं। मुख्यमंत्री पता ही है, विधानसभा के अध्यक्ष हैं सीपी जोशी। नेता प्रतिपक्ष कौन है, गुलाबचंद कटारिया। मुख्य सचेतक कौन है, तो महेश जोशी जी हैं। उप मुख्य सचेतक है महेंद्र चौधरी और मुख्य सचिव चीफ सेक्रेटरी कौन है, निरंजन कुमार आर्य। महाधिवक्ता की बात करें तो महेंद्र सिंह सिंघवी है। लोकायुक्त की बात करें तो अभी जिनको अभी बनाया है प्रताप कृष्ण लोहरा जी। और फिर जो है मुख्यमंत्री के आर्थिक सलाहकार है अरविंद मायाराम। और वैसे जो सलाहकार है वो है गोविंद शर्मा। पुलिस महानिदेशक हैं M L Lather. Police commissioner जो जोधपुर के हैं वो है आनंद, जयपुर के हैं आनंद कुमार श्रीवास्तव। पुलिस कमिश्नर जोधपुर हैं जॉस मोहन। फिर है राजस्थान लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष भूपेंद्र शर्मा। और राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के जो अभी अभी अपने ऊपर देखा कि क्वेश्चन पूछा गया है इसके ऊपर, तो वह हरिप्रसाद शर्मा। फिर देखते हैं राज्य के हमारे निर्वाचन आयुक्त कौन है, तो प्रेम सिंह मेहरा हैं। मुख्य चुनाव अधिकारी कौन है, प्रवीण गुप्ता हैं। और मुख्य सूचना आयुक्त, सूचना राज्य सूचना आयोग के यानी कि इंफॉर्मेशन कमीशन के वो कौन है, देवेंद्र भूषण गुप्ता। अगर आपने पॉलिटी के लिए लक्ष्मीकांत पढ़ी होगी तो आपने ये सारे टॉपिक्स उसमें पढ़ रखे होंगे, इलेक्शन कमीशन वाला जो इन, स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन, ये सारी चीज़ें वो जो है वहाँ पर स्टैटिक पोर्शन दे रखा है। सूचना आयुक्त राज्य सूचना आयोग में राजेंद्र प्रसाद, लक्ष्मण सिंह राठौड़, नारायण नारायण बारेट और सुश्री शीतल धनखड़। राजस्थान मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष कौन है, जस्टिस गोपाल कृष्ण व्यास। राजस्थान मानवाधिकार आयोग जो है उनके सदस्य दे रखा है, सदस्य छोड़ दीजिए, सदस्य का कोई नहीं पूछता है। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर जो है उनके अध्यक्ष कौन है, धर्मपाल जरोल, जरोली। राजस्थान कर बोर्ड इसका तो <clears throat> अभी तक नहीं पूछा गया है। <clears throat> राजस्थान सिविल सर्विसेज अपीलीय अधिकरण जो है इसके अध्यक्ष हैं रविशंकर श्रीवास्तव। फिर देखते हैं ये रिको वगैरह के तो इतने इंपॉर्टेंट है नहीं, लेकिन हाँ ये जो फर्स्ट लाइन थी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट थी, तो इसको आप थोड़ा सा याद रख लीजिएगा, बाकी यहाँ वाले जो है आप छोड़ भी सकते हैं। फिर है हमारा हाँ राजस्थान क्रिकेट संघ के अध्यक्ष कौन है, वैभव गहलोत, ठीक है। राजस्थान टेनिस संघ के दिलीप शिवपुरी और वॉलीबॉल संघ, बास्केटबॉल संघ, इन सब के भी जो है थोड़ा नाम आप जो है देख लीजिएगा, बाकी और जो है ये इंपॉर्टेंट नहीं है, इनको काट दीजिए, किसी काम के नहीं। तो यहाँ तक के जो हमारे नाम थे यहाँ तक के, यहाँ तक के इनको आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, दो तीन बार पढ़ेंगे तो आपको आराम से जो है नाम याद हो जाएंगे। उसके अलावा जो है कोई ख़ास इसमें नाम है नहीं जिसको याद रखा जाए, क्योंकि उन पे क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं। फिर है नवीनतम वस्तु प्रश्न, ये तो हमने जो है पढ़ लिए थे लगभग, इनको आप एक बार और अटेम्प्ट कर लीजिएगा। तो ये हो गई है आपकी अप्रैल की क्रोनोलॉजी कंप्लीट, और इसके बाद में हमें मार्च के कुछ क्वेश्चंस जो हैं उनको देखना है। मार्च वाली क्रोनोलॉजी के लिए नेक्स्ट वीडियो का वेट कीजिए, उसको भी हम कंप्लीट कर देंगे। बाकी अप्रैल की क्रोनोलॉजी आपकी आज तक की पूरी हो चुकी है। तो इसी तरीके से आप पढ़ते रहिए और चैनल के साथ में बने रहिएगा। धन्यवाद।